नया महीना आते ही लोगों के घरों में मानो नया बजट भी आ जाता है। जी हाँ, अब अक्टूबर महीना शुरू होने जा रहा है। ऐसे में आपको बता दें कि इसी के साथ बहुत सारे वित्तीय नियम भी बदलाव के लिए तैयार हैं, जो एक अक्टूबर से लागू हो जाएँगे। ज़ाहिर सी बात है कि इन बदलावों का सीधा असर आम आदमी की जेब पर पड़ने वाला है। तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन से नए नियम लागू होने वाले हैं और वे कैसे आपके खर्च को प्रभावित करने वाले हैं। क्या आपके घर का बजट बिगड़ने वाला है या फिर पहले से बेहतर होने वाला है? आइए जानते हैं। दरअसल केंद्रीय गृह मंत्रालय के मुताबिक जन्म और मृत्यु का पंजीकरण अधिनियम 2023 अक्टूबर की एक तारीख से लागू हो जाएगा। इस संशोधन में कानून के लागू होने से कई महत्वपूर्ण कामों में बर्थ सर्टिफिकेट सिंगल डॉक्यूमेंट के तौर पर इस्तेमाल होगा, जैसे कि शैक्षणिक संस्था में प्रभाव, ड्राइविंग लाइसेंस, मतदान सूची तैयार करना, आधार कार्ड संख्या, विवाह पंजीकरण और सरकारी नौकरी में नियुक्त के लिए एकल दस्तावेज़ के तौर पर इस्तेमाल होगा। जानकारी के लिए आपको बता दें कि जिन व्यक्तियों ने सार्वजनिक भविष्य निधि पीपीएफ, वरिष्ठ नागरिक बचत योजना एससीएसएस, राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र एनपीएस जैसी छोटी बचत योजना में निवेश करने का विकल्प चुना है, उन्हें आज यानी 30 सितंबर तक अनिवार्य रूप से अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड जमा करना होगा। सरकार की अधिसूची के अनुसार ऐसा न करने पर 1 अक्टूबर से खातों को निलंबित किया जा सकता है। जानकारी हो कि सेबी ने ट्रेडिंग अकाउंट, डीमैट अकाउंट और म्यूचुअल फंड निवेशकों के लिए 30 सितंबर तक नॉमिनेशन करना अनिवार्य किया था। ऐसा नहीं करने वाले का खाता 1 अक्टूबर को फ्रीज किए जाने की बात कही गई थी, लेकिन अब हम आपको बता दें कि इस तारीख को आगे पोस्टपोन कर दिया गया है। जी हाँ, इस कार्य को पूरा करने के लिए 31 सितंबर तक समय तय किया गया है। जी हाँ, आपको बता दें कि केंद्र सरकार 1 अक्टूबर 2023 से 20 फीसदी टीसीएस का नया नियम लागू करने वाली है। यह न सिर्फ विदेश यात्राओं पर लागू होगा, बल्कि किसी दूसरे देश में किसी भी माध्यम से किए गए लेन देन पर भी नए नियम के दायरे में आएँगे। ये परिवर्तन अंतर्राष्ट्रीय यात्रा, विदेश स्टॉक, म्यूचुअल फंड, विदेश में क्रिप्टो करेंसी में निवेश करना या विदेश में उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण है। ग्राहक अक्टूबर महीने से अपनी पसंद के मुताबिक यह तय कर सकेंगे कि उन्हें रुपे कार्ड लेना है या फिर वीजा कार्ड या मास्टर कार्ड।
आरबीआई ने यह प्रस्ताव किया है कि कार्ड जारी करने वाले बैंकों और नॉन बैंकिंग सेक्टरों को अपने ग्राहकों को कार्ड नेटवर्क चुनने का विकल्प देना चाहिए।